जहन बच्चों इस समय आप लोग महमना इंस्टूट के यूटूब चैनल से जुड़े हुए हैं और इस चैनल में मैं आपका स्वागत करता हूँ आज हम लोग क्लास 11 भौतिक विज्ञान हिंदी माध्यम सेकेंड चैप्टर मातरक एवं मापन के अंतरगत हम या थार्थथा यानि परसीजन के बारे में पढ़ने जा रहे हैं या थार्थथा क्या ही इसको जानने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे वीडियो को आप लाइट तो करे ही अगर किसी प्रकार की कोई दिकत समझ में आती है तो आप कमेंट भी करें और बेल आइकन को भी प्रेश करें ताकि प्रत दिन पढ़ने वाले वीडियो की सूचना आप तक पहुँचती रहें तो चलिए हम आपको यथार्थथा के बारे में बताने जा रहे हैं और इसके बाद हम आपको परिसुद्धता यानि एकुरेशी के बारे में बताएंगे तो सबसे पहले आप यथार्थता के बारे में समझें यथार्थता क्या है तो किसी माप की यथार्थता देखें यथार्थता का मतलब होता है यथार्थ यथार्थ माने सही सही माने बिल्कुल ठीक माने तो यथार्थ का मतलब किसी माप की यथार्थता वह मान है जो हमें यह बताती है कि किसी रास का मापित मान उसके वास्तविक मान के कितना निकट है तो यहां से हमें यथार्थता का ग्यान होता है इसके बाद हम लोग देखेंगे कि परिसुधता क्या है तो अब यथार्थता के बाद हमें परिसुधता यानि एकुरेशी के बारे में पढ़ना होगा तो परिसुधता क्या है आप धान से समझें अब जैसा कि नाम से ही क्लियर है परिसुधता परिसुधता का मतलब सुधता मापन में होने वाली सुधता मापन में नो होने वाली ग परिसुद्धता से हमें यह ग्यात होता है कि वह राश किस सीमा तक मापी गई है तो यह परिसुद्धता और यत्हार्थता की परिभासा रही हम आपको अब तुर्टी के बारे में बताने जा रहें तो तूटी का मतलब होता है दोस दोस यानि गड़बड़ी तो एक चीज हम आपको बता दें कि मापन करने में हम कितना भी परिपक को क्यों नहों जब हम मापन करते हैं तो मापन करने में कुछ न कुछ गड़बड़ी जरूर हो जाते है तो मापन में होने वाले दोस को ही हम मापन की तुरुटी कहते हैं यह मापन की जो तुरुटी होती है यह मुक्यतिया दो प्रकार की होती है इसमें पहली जो तुरुटी होती है वह क्रमबध तुरुटी होती है क्रम बद्ध इस तूटी को हम कहते हैं क्रम बद्ध तूटिया तूटी कहें या तूटिया कहें क्रम बद्ध तूटिया और इसके बाद दूसरी जो तूटिया होते हैं उनको हम कहते हैं याद्रिचिक तुटिया तो इनको हमें ध्यान में रखना है तो मापन में जीतने भी प्रकार की गड़बडी होती है मापन में जीतने प्रकार की तुटिया होती हैं मापन की तुटियों में मुखतिया दो प्रकार की तुटिया होती हैं एक क्रम बद्ध तुटि होती है और दूसरा याद्रिचिक तुटि होती है तो अब हम लोग जरा क्रमबद्ध तुटियों के बारे में पढ़े हैं तो क्रमबद्ध तुटियां जानि कि systematic errors तो क्रमबद्ध तुटियां जिने हम systematic error कहते हैं systematic errors क्रमबद्ध तुटियां तो क्रमबद्ध तुटियां क्या हैं तो इनके बारे में आप समझें कि ऐसी तुटियां जो किसी प्रयोग में नियमित रूप से प्राप्त होती हैं तो ऐसी तुटियों को ही हम क्रमबद्ध तुटियां कहते हैं अब ये जो क्रमबद तुटिया हैं ये मुख्यतया इसके तीन कारण होते हैं क्रमबद तुटियों के तीन कारण होते हैं और तीन कारण में क्या होते हैं तो देखे हम इस समय आपको तुटियों के बारे में बताने जा रहे हैं जब हम किसी भी प्रकार का कोई मापन करते हैं तो मापन में तुरुटी जरूर हो जाती है और मापन की जो तुरुटिया होती हैं वो दो प्रकार की तुरुटिया होती हैं एक होती है क्रमबद्ध तुरुटी और दूसरी होती है याद्रिचिक तुरुटी क्रमबद्ध तुटी में होता ये है कि ऐसी तुटियां प्रयोग के दोरान नियमित रूप से प्राप्त होती हैं उन्हें हम क्रमबद्ध तुटिया कहते हैं और इन क्रमबद्ध तुटियों के प्रमुख तीन स्रोत होते हैं तीन वजह से क्रमवध्ध तुठिया होती हैं, जिन में सबसे पहले आता है यंत्रगत तुठिया, यंत्रगत तुठिया मतलब अगर यंत्र में ही कुछ गरवड़ी हो, तो किसी चीज का मापन सही तरीके से नहीं किया जा सकता, तो यंत्रगत तुठिया तब प्राप्त होती हैं, जब यंत्र में किसी प्रकार की कोई गरवड़ी हो, इसके बाद दोसरा आता है प्रायोगिक तकनीक की अपुरूरता, जो प्रयोग जिस तकनीक से हम प्रयोग कर रहे हैं, वह तकनीक ही पुरुड रूप से कामनों कर रहा हो, तो प्रयोगिक तकनीक की अपुरुडता के कारण क्रमपद तुरुटियां आती हैं, और इसके बाद होता है ब्यक्तिगत तुरुटियां, तो ब्यक्तिगत तुरुट या अंजाने में गर्बड़ी कर देते हैं अब जैसे गर्बड़ी करते करते जैसे माली जी गिनते जा रहे हैं वन टू थ्री फोर फाइफ इसके बाद एट नाइन सेवन हो गया तो बीच में से एक दू अंक गाइब हो गया तो इस तरह की जो तुरुटिया होती है वो व्यक याद्रिचिक तरुटियों के बारे में पढ़ना है और हम दोसरे प्रकार की तरुटिया यानि कि याद्रिचिक तरुटिया याद्रिचिक का मतलब होता है रैंडम जिसको कहते हैं रैंडम जो गर्बड़ी अपने आप हो जाती है जो गर्बड़ी सड़ली हो जाती है तो ऐसी तुटिया जिनके स्रोत का ज्ञान नहीं होता है। इसलिए या तुचिक तुटियों को आकस्मिक तुटिया भी कहते हैं। समाने तया ये तुटिया तब आती हैं जब प्रेचक लापरवाही करता है। या इसके साथ-साथ वातावरण में आनसिक परिवर्तन से वह अज्ञान होता है। तो अब हमें उमीद है कि आज के वीडियो में आपको मापन में तुटि से संबंधित जानकारी दी गई है। और ये सभी जानकारिया आपको अच्छी तरह से समझ में आई होंगी। आप बीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, बेल आइकन को आप प्रेश जरूर करेंगे, और अगर किसी प्रकारी की कोई दिक्कत समझ में आती है तो आप हमें कमेंट करके बताएंगे, आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, जैहिंद